डेर्प्रेंट्स मेरा नाम विक्की महरा है जैसे कि आपको पता है कि मैं आपको adverbs करवा रहा हूँ तो adverbs के बारे में उसकी टाइप से डाफिनेशन का अब आपको बता चुका हूँ अब जुज ओफ adverbs उनको यूज कैसे करना है sentence बनाने के लिए हम sentence में उनको कैसे use करते हैं वो आपको बता हूंगा तो बड़े important आज हमने two topics उस पर select किया है जैसे है quite और vary यह adverbs हमने select किया है इसके बारे हम बता हूंगा दोनों meaning तो same आता है लेकिन इनमें difference क्या है काम ने quite जूज करना और काम ने vary ठीक है तो quite का देखेंगे पहले quite क्या है quite conveys the sense of whole means holy जिसका होल मतलब सारा पूरी तरह से सारा जिसको हम बोलते है quite कहा पर आता है conveys the sense of holy means पूरा जितना भी है संपूर्न सारा तो बहां पर हम जूज करते है quite ठीक है for example जैसे है he is quite all right quite मतलब वो बिल्कुल पूरी तरह से वो say he is quite all right वो बिल्कुल say quite right ठीक है जैसे है she is quite happy वो पूरी तरह से खुश है she is quite happy तो quite मतलब पूरी तरह से खुश है quite काम करेंगे like holy पूरी तरह से ठीक है तो next जैसे very very का मतले शेंट कनफेश रीक में ज्यादा संपूर नहीं यह लेकिन ज्यादा है very is आ गया बैरी कनफेश कर्मेल सेर्फ ही डिफिए ठीक है, for example, इसका देखो, जैसे, she is very clever, वो बहुत चलाग है, उसकी degree के है, means काफी चलाग है, वो very clever, she is very clever, ऐसे है, we are very poor, we are very poor, हम बहुत ग्रीव हैं, जैसे, they are very rich, वो भी लिख लो, मैंने दो-दो एक्जामपल दी है, italic में दी हो, अब हाँ समझ सकते हो, ठीक है, they are very rich, तो very वहाँ प्याग है, means highest degree बताए है, उनके बारे में, ठीक है, कोई subject के बारे में, उसको बताए है, higher degree, sense किसमें, very में, किसी बी चीज की, बहुत ठीक है, जब quite की बात आती है, उसमें सारा आता है, जब very की बात आती है, उसमें ज्यादा बताया है, जहीं नहीं है, उसमें सारा बाग नहीं आता, मैंने कुछ ज्यादा है, तो quite में आपका full आ जाएगा, और very में आपकी sense of high degree की आएगी, ठीक है ना, जैसे, he is quite all right, she is quite happy, she is quite well today, वो बहुत well है, ठीक है न, you are quite right, जै आ पूरी तरह से, holy और very, very conveys the sense of high degree, इसका मतला है बहुत ज्यादा, ज्यादा है बस, she is very clever, he is very rich, we are very poor, तो जैसे हमें बताते हैं, इनका very और quite का कैसे जूज करना है, बिल्कुल simple और easy sentence, लिखके मैंने आपको जे बता दिया है, italics में words भी दे दिया है, आप इसको अच्छी तरह से समझे सकते हो, quite का पजो करना है, जहाँ पर पूरा वाग आता है, और very का वाग ज्यादा है, highest degree के लिए, very मतलब बहुत, मुझे उपया कि जे आपको समझे, आ गया होगा, बिल्कुल adverbs हमने यह बताया, आपको juice of adverbs, quite और very का, दो बार सुनेंगे आप और words में note कर लो, और आप इसको सीख जाएंगे, मुझे उमीद है कि आपको यह बहुत अच्छा लगेगा, अच्छा लगे तो आप इसको like और subscribe करें, जन्यवाद